यहां पर एक कुश्चन मैं आपको दे रहा हूं कि 4.8 ग्राम कार्बन and 8.0 ग्राम आक्सीजन after complete reaction give CO gas and CO2 gas find molar ratio of CO gas and CO2 gas formed after reaction यह कुश्चन है अच्छ अच्छ सीट में डाउट है क्या यह और पढ़ा देता हूं पीओ इसी की बाद और अच्छन पढ़ा देता हूं फिर सीट के डाउट लूँगा लूँगा ला अच्छ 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 पर्संटेज इडल भी परदा नहीं पर्संटेज इडल बता देता हूं क्या आएगा अंसर इसका इसके 4.8 ग्राम कारवन और 8 ग्राम आपस में कम्लीट लेट कर रहे हैं करो एक लोग का अंसर आया अभी तर इसके अंसर में कैसे काम करेंगे कि C solid और O2 वो combine कराते हैं वो combine कराने के बाद वो लोग क्या करते हैं वो लोग CO gas और CO2 gas बना देते हैं अगर आपने कुछ लोग ऐसे बना सकते हैं अगर आपने ऐसे बनाया तो यहां coefision कितना है 1 यहां coefision कितना है 1 तो आपका अंसर 1once to 1 में ही आएगा कुछ लोग ऐसे बनाके फिर reaction balance करते हैं फिर reaction balance करते हैं C solid plus 3 by 2 O2 ऐसे करके फिर शुरुआत करते हैं अगर कोई student इस तरीके से काम करेगा तो उसके case में क्या होगा इस तरीके से अगर काम करेगा तो उसके case में हमेशा answer क्या आने वाला है हमेशा answer one is to one आने वाला है आप कुछ भी कर लो यहाँ पर कुछ भी बना लो यहाँ से malls जो बन के आएंगे वो malls हमेशा इसको one is to one में देंगे तो आपने answer तो पहले ही fix कर लिया तो आपको question solve करने की कोई जरूवत नहीं है फिर तो अगर आप ऐसा कर रहे हो तो आपने answer पहले ही fix कर लिया है तो don't do this kind of mistake है ना आपको मैंने पिस्टे क्लास में बोला था कि POAC का जो question होता है वो खुद बताता है POAC का जो question होता है खुद बताता है कि मेरे उपर POAC लगाओ वो खुद बताता है कि मेरे उपर POAC apply करो तो कैसे आब आ जाती है question से apply करने वाली जैसे यह सब लिखा रहता है complete reaction बगार लिखा रहता है complete reaction का मतलब यह हुआ कि दो substance पूरा पूरा rate करके product में चले गए तो जो reactant थे ना उनमें जो atoms थे वो सारे के सारे atom product में मिलेंगे complete reaction होनी चाहिए limiting region बगएरा का concept नहीं होना चाहिए otherwise POAC का problem आएगा POAC नहीं लगा पाओ गया आप है ना limiting and find out करने के लिए आपको reaction balance करनी पड़ती है अब अगर आपने reaction balance कर लिए तो फिर POAC लगाने की कोई जरूवत नहीं है तो अगर reaction बैलेंस हो गई तो फिर POAC लगाने की कोई जरूवत नहीं है तो complete reaction जैसे है या कभी कभी formula बगएरा नहीं पता होते है तब जाके हमें feel आती है कि यहाँ POAC लगाया जा सकता है याप एक complete reaction का example दिया था होना क्या चाहिए था कि आपको कोई chemical reaction ऐसे balance नहीं करनी चाहिए था जैसे balance किया आपने ऐसा कुछ नहीं करना था आपको आपको simple समझना था कि carbon solid और oxygen ने अपने आपको completely mix किया और दो substance बनाके आपको दिया एक carbon monoxide बनाके दिया और एक carbon dioxide बनाके दिया इसके mole ratio जानने थे आपको ते इसका आप A mole मान लेते इसका B mole मान लेते अब आप देखते कि आपके reactor में कितना कार्बन है तो कार्बन को मैंने 4.8 gram दिया है तो आप इसे 12 से डिवाइड करते यह आपको 0.4 mole मिल जाता ठीक है और इसको आपको मैंने कितना दिया 8 gram दिया इसको आप 32 से डिवाइड करते है ठीक है तो अगर आप इसे 32 से डिवाइड करते है तो आपको 5 by 2 moles मिल जाता तो आपको 0.25 मोस मिल जाएंगे इसके देखें 8 divided by 32 yes 0.25 moles मिल जाएंगे ना तो 0.25 moles आपको इसके मिल जाएंगे ऑक्सीजन के यह O2 के हैं ध्यान रखना अब आप क्या करते है अब आप POAC लगा देते किसके उपर एक में एक है ए में A होगा तो POAC लगाओगे तो क्या आएगा बोलो यहां पर A plus B आएगा and this would be equal to 0.4 इसमें किसी कोई प्रॉब्लम हो तो आप चैट में लिख सकते हो इसमें किसी को प्रॉब्लम हो तो आप चैट में लिख सकते हो ना देख लो यह पहली रियक्शन मैंने बनाई है इस तरही किसे है दूसरा जो आप लगाओगे वो क्या लगाओगे P.O.A.C. जो लगाओगे वो O.A.C. पर लगाओगे जब O.A.C. पर लगाओगे तो क्या होगा O.A.C. पर लगाओगे तो कार्बन मोनो ऑकसाइड में O.A.C. एक है तो A आएगा कार्बन डाइकसाइड में 2 है तो B की जगे 2 भी आएगा फिर हमारे पास 0.25 के बरावर करना लेकिन नहीं multiply 2 जरूर कर लीजेगा कुछ लोग ये 2 multiply नहीं करेंगे वो ये भूल जाते हैं कि 0.25 मोल किसके थे O2 के थे मैंने आपको हमेशा बोला है कि मोल बना कि हमेशा पूछो किसके मोल है वरना कुछिन गलत होने के चांसे बढ़ जाते है तो 0.25 मोल जो है ना वो किसके है वो O2 के है तो यहां पर 0.25 मोल जो है ना वो O2 के है और O2 को 2 से हम multiply कर लेगे तो हमें O के मिल जाएंगे तो यहां पर 0.5 मोल आ जाएगा किसका यह आ जाएगा तो आपका A प्लस 2 भी जो होगा वो कितना हो जाएगा 0.5 मोल हो जाएगा एक कुशन नमबर 2 हो जाएगी अब आप इसको माइनस कर लीजे तो सेकेंड मैसे अगर आप फर्स्ट को माइनस करते है तो आपको B का वैलू 0.1 मोल मिलता है ठीक है और अगर आप इसमें 0.1 मोल पुट कर देते हैं किसी भी एक कुशन में फर्स्ट में पुट कर दीजे तो आपको A का वैलू 0.3 मोल मिलता है इस तरीके सा अगर आप A डिवाइड बाई B करेंगे तो यू विल गेट 3 बाई 1 तो इस तरी स्टु वन के रिशियो में बनेगा A किसके मोल थे CO के मोल से और B किसके मोल से बोलो वो CO2 के थे तो यह 3 स्टु वन के मोल से में बनेंगे हाँ अगर कोई स्टुडिन डारेक्ली यहां पहुंच जाए किसी तरीके से तो वो फिर ठीक है 3 स्टु वन के मोल में आप एक बनाके देख लीजूए ठीक है 3 ज्टु वन के मोल में जाओ एक बना के देखेंगे तो आप पाएंगे कि यहां पे 4 कार्बन यूज होंगे और ऑक्षियं कितने यूज होंगे बोलो 3 औ 2 5 5 यू 2 यूज होगा ठीक है तो आप देखेंगे कि इसका मोल मैंने कितना था अगर हम इनके मोल्स का जो रेश्यू है तो आप देखें ध्यान से तो अगर मैं चाहूं तो इसको मैं 4 और 25 लिख सकता हूं 2.5 लिख सकता हूं ऐसे लिख सकता हूं और ये जो कोफिशन्ट है ये जो कोफिशन्ट आपको दिख रहा है ये कोफिशन्ट भी कितना है 2.5 है तो हमारे जो मोल का रेश्यू है वही किस से मैच कर रहा है कोफिशन्ट के रेश्यू से मैच कर रहा है तो मोल का रेश्यू जब कोफिशन्ट के रेश्यू से मैच करता है तो कोई भी reaction के बाद बचता नहीं है दोनों क्या हो जाते है जीरो हो जाते है और यही यहाँ पे था कि complete reaction हो रही है ना तो C carbon बचेगा ना ही oxygen बचेगा ना दोनों के बीच में क्या हो रहा है एक complete reaction हो रहा है तो complete reaction हो रहा है तो complete reaction हो रहा है तो इसलिए क्या होगा यह आपका पार्ट इस तरीके से चल जाता है लेकिन directly इस reaction पे पहुंचना मुस्किल होता है student कैसे hit and trial करेगा और कैसे समझेगा कि CO2 का क्या coefficient आएगा वो तो इन समझ जा हुए chance की बात है यह तो एक chance की बात है कि यहाँ कोई 3 है यहाँ पे कोई ऐसे आजाए it's a chance only nothing more than that by chance की बात है कि ऐसा हो जाए वरना तो लोग 1 is 2 option match कर सकते हैं अगर आपके पास objective है तो you can go with the option 4 option से आप करके भी ला सकते हो ऐसे भी कर सकते हो और अगर आपको बिलकुल option से नहीं जाना है बिलकुल solve करके लाना है तो you have to go with the POAC है ना ऐसा कर सकते है ठीक है ओके सो ना सिवानी बोल रहा है कि 2 से multiply क्यों किया सिवानी ये जो moles है ना 0.25 जो moles बनाए है ठीक है वो बनाते समय आपने 32 से divide किया है तो 32 से divide किया है तो इसलिए क्या होगा ये 0.25 moles कि कि के आएंगे सिवानी 0.25 moles कि के आएंगे पता है O2 के आएंगे और तुम POAC किस पे लगा रहे हो पता है POAC तुम लगा रहे हो O atom पे समझे तो ये तुमारे जो LHS में जो moles है ना वो O atom के है ये वाले तो इसको भी O atom का होना पड़ेगा तब ही यहां 0.25 में क्या किया है call two multiply किया है got it हाँ O2 के mole में two multiply के लग दिया है Malik कहां पे रहे गया Wizay विजे ने क्या प्रिबलम है येस बिजे हाँ बाई कहां गया विजे विजे ने hand harass किया तो गायब हो गया क्योट भी होग helps ठीक है हो जाएगा यह विजय भूलो क्या कह रहा है विजय राए भूल जय Hindu इसकर जिसका पारी पारा में mode ratio निकाल लेंगे तो हमें coefficient ratio मुझाल होना चाहे है coefficient ratio एक्क्वल होना है मतला अपता है complete reaction और mode ratio और coefficient ratio फारा होना चोहिए है अब उसके कार्डिंग हम लेफ साइट बैलेंस कर लेंगे सर पहले हमें कॉफिशन डेश्यो मिल जाएगा मतला अच्छा मतला आप यह एक अच्छी ट्रेक है बताई आपने बड़ी अच्छी बात है क्या हो सकता है आपने का कि सर जिरो पॉइंट फॉर मो लह एता है ना ऐसा यह और पॉैंट तो फैंज जो जाएगा और इसका क्या हो जाएगा तो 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 पर भेज़ दो, ना तो 8-5 आ जाएगा यही, यह सर, उसके बाद, 8-5 में अपन क्या ले लें, कारबन ओक्सिन के बाद ले, मतलब तुम्हारा कहना ही है, एपन 8-8 तो कारबन ले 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 और 5-5 ले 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 ले, यह सर, और फिर यहां बैलेस करें, क्या करोगे, पे बैलन्स क्या लिखो गए 8 carbon लाने है तो क्या हो सकता है 8 carbon के लिए प्रीमालने A plus B 8 हो जाएगा उसके बाद A plus 2 B 10 oxygen अच्छा मतलब A plus अच्छा इसके मुस जो CO2 कर ले इसका A और B कर ले आसे इसका A coefficient सब्सक्राइब कर रहे हैं तो अगर हम क्या करें उनके मोल का रेश्यो निकालने तो अपने को अगर हमारे पास option होंगे तो बहुत जल्दी कर ले जाएंगे वह बाद में जाना पड़ेगा थोड़ा थोड़ा बद तो लगाना ही पड़ेगा पड़ेगा करना बट इडिज ऑलसो गूड अप्रोच कर सकते हैं ठीक है सब लोग और में आगया हाँ इस टाइप ऐसी यार सुपर किलियर अगर सब को सही है अब लोग एक प्यो एसी का एक कुश्चन और करते हैं और ये वालो जो कुश्चन है इसमें एक माइक बंद कर ले बटे लेगे तो इसको करेंगे कर दो आगया है झाल सबको देख रहा है 14 नमबर इसको आप करो पहले इसको आप अटेंट करो 14 नमबर कुश्चन आप करो 1 ग्राम ड्राय लगी वाला इसको करो इसमें थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा है कि 4.7 तेंट की पार मानस 8 होना चाहिए यहाँ पे मोल आफ सी ओ टू अला जहाँ पे 10 लिखा हुआ है एक बार मैं क्रॉस चेक कर लेता हूँ आर्सी मुखर जी यह कुश्चन है मैं एक बार उठा लेता हूँ तुम लोग तब तक अटेंट करो इसको स्टार्ट तो करो यहां पे चेंज करना यहां जो पावर लिखी हुई है यह पावर जो है न यह 10 की है 4.7 इंटू 10 की पावर माइनस 3 करना तब आंसर आएगा यह माइनस 10 जो है न यहां इस्परिंट है इस बुक में है आंसर आपका ऐसे आएगा आया किसी का आंसर आगया क्या आंसर आया तो बताना आपका न 7.88 ठीक है ठीक है बट कुट कुट तो आप लोग चैट में लिख के बताओ क्या कुश्चन नमर 14 को देखकर आपको ये फील आ रहा है मतलब इसमें कुश्चन को देखकर आवाज आ रही है इसमें कि P.O.A.C. लगाओ आ रही है ये कुश्चन को पढ़ने से फील आ रहा है कि यार इसमें आप सीओ टू पर आबर बाइद फोटो सेंथे से स्टाप फोटो सेंथे से करेक्शन कौन लिखेगा इव दा फिक्स कारबन एटम वेर ओल स्टोर्ड ना तो यह जो फिक्स कारबन एटम लिखा यहीं से फील आणा चलू हो जाती और प्लस फार्मूले और मिले नहीं पता है तो इफ्दफिक्स कारबन एटम वर औल इस टोड आफ्टर फोटो सेंथे सेज अनगे सब हो जाता है स्टार्च के फॉर्म में आफ्टर फोटो सेंथेसे स्काथ इसमें आजाता है कि हाव लग वुललाउं टेख फॉर अलगई तो डबल दियर ओन वेट है ना तो डबल दियर ओन वेट अजुमिंग दा फोटो सेंसे टेक प्लिस अधा कॉंस्टेंट रेट तो जो ग्रीन अलगई है वो क्या होगा है ना उसमें क्या हो रहा है बैसिकली वो कितने ग्राम का था ठीक है तो इस कुश्चन नमबर जो हमारा फोटीन है बुक में वही मैं नमबर डाल देता हूँ एक अलगई है यह ठीक है यह अपका क्या कर रहा है यह वन ग्राम मास का है इसका तीक है इसका वन ग्राम मास है अब यह फोटो सेंसेस करता है और सीओ टू गैस को एब्जॉर क करता है अगा फोटो सेंसिस के बाद इसमें क्या होता है इसमें जो लिए पिध्र हो जाते है कि पोजित होता है यह किसका टिपोसिशन के बाद यह जो मैंने अपको यहां पर माक किया इसके सर्फिस को उपर में यहां इधर भी मार उसकते हैं ऐसे करके पार्किंग मैने जो सीए करने का मक्सद है कि इसके उपर में कोई चीज डिपॉजिट हुई है डिपॉजिट होने के बाद जो मास बनता है ठीके ना वो टू ग्राम बनता है डबल हो गया मास को बोला ना मास डबल हो गया डैट मींस गिम्मी वर्मेट तो मैं इस तरीके से आप समझ सकते हो ना तो यहां पर आप क्या कर सकते हो आपको समझ में आ रहा है कि CO2 जतना था उसमें जो भी कारबन था वो सारा का सारा किस के फॉर्म में चला गया है इस तरीके से ओके है तो अगर मैं इसका A मॉल मानता हूँ और इसका B मॉल मानता हूँ समझें तो मैं POC लगा सकता हूँ किसकी उपर में कार्बन की उपर में क्योंकि कार्बन कंजर्व रहेगा POC on on C atom C atom पे POC लगाय जा सकता है तो आपका ये कांसर आएगा A equal to क्या आएगा बोलो, क्या लिखोगे आप लो, बताना मुझे रहा equation क्या लिख के दो लगा प्यों इसे हाँ, बिलकु सही 6 B into 6 N into B आएगा तो वाट इस B वाट इस B, B क्या है B क्या है तो ये होगा A क्या है most of CO2 gas क्या होगा, absorb और इसमें 6 N multiply करना, और क्या लिखना Moles of starch तो आपको मिलेगा Moles of CO2 gas absorbed 6 into N Moles of starch Moles of starch कैसे निकलेगा Mass of starch Mass of starch W of starch molecular mass of starch से निकलेगा So I'm going very detailed कैसे Mass of starch कितना होगा 1 gram extra deposit हुआ है Mass double हुआ था 1 gram मास किसका माने जाएगा स्टार्ज का माने जाएगा ठीक है और आपको ने Molecular Mass जो एना निकाला कितना आया था स्टार्ज का 72 प्लस 10 कितना हो गया 72 प्लस 162 आएगा ठीक है तो यह 162 आएगा और into N करना मत भूलना into N करना मत भूलना यह whole N लगा हुआ यहाँ पे 162 तो इस वाले पार्ट का मास आएगा into N जब करोगे ना तो उसका फाइदा यह होगा कि यह वाला N और यह वाला N खतम होगा तो आपको समझ्या नहीं आएगी है ना आपको जो मोल्स आफ सीओ टू एब्जॉर चाहिए वह सिक्स डिवाइड बाई 162 मोल चाहिए तो इस मास को डबल करने के लिए यह वन ग्राम को टू ग्राम या वन ग्राम स्टार्च को बनाने के लिए और आप क्या करते हैं आपको यह देटा कह रहा है कि 4.7 इंटू 10 की पावर माइनस 3 मोल जो CO2 एब्जॉर होगा फोटो सेंथेस में उसमें 1 आवर लग जाते हैं तो फिर भाई 6 डिवाइड बाई 162 मोल को अगर मोल CO2 के एब्जॉर कराना है तो कितना टाइम लगेगा तो 1 डिवाइड बाई 4.7 इंटू 10 की पावर माइनस 3 और मल्टिप्लाइड बाई 6 अपाउ 162 तो दा आंसर कमस आउट तो भी 7.88 आउर यह आपका आजाएगा ठीक है आप किसी को डाउट हो तो ठीक है नहीं तो टाइप S.C.R. सुपर के लिए आप समझना आ गया प्रतीख कांसर सही का लोगों है गण सेल रहे तो इस तरीके से कुश्चन था तो ये मैंने एक कुश्चन और आपको करा दिया अधिया धू आ हम लोह क्या करना है परसंटेज ही वाला पार्ट आपको करा धिया जाए परसंटेज इले ऊफ रिएक्शन ये क्या होता है परसंटेज इले डिस नतिंग बर दा आउटपुट आउटपुट जो आता है उसकी हम लोग बात करते हैं जैसे एक फीन आते हैं फिर हम लोग आँगे पॉर काम करेंगे जैसे मालोग कैल्सियम काब में डिकम्पोस करके CO2 गैस बना रहा है और आपके पास यह 100 ग्राम तन मतलब आपके पास यह 1 मॉल था अब यह 50% डिकम्पोस कर जाता है और आप यह इसको या आप ऐसे समझ लिए इसके 1 मॉल का पूरा डिकम्पोसिशन कर रहा हूँ यह 0 बचेगा तो यह कितना बना रहा के देगा 1 मॉल बना के देगा तो how many gram you will get how many gram of CO2 you will get कितना आजाएगा बोलो 44 gram यह वोना चाहिए लेकिन जिस container वगएरा में आपने क्या किया इसको heat वगएरा कर रहे थे उससे कोछ CO2 गैस बाहर चला जाता है और reality यह है कि आप केवल जो recovery आप कर पाते है वो 22 gram CO2 की recovery कर पाते है यह तुमको CO2 जो है 22 gram CO2 यह तुमको actual मिलता है यह वास्तिकता है कि तुमको actual मिलेगा तो आपका percentage yield कितना हो गया output कितना आया बनना कितना चाहिए था बनना चाहिए था 44 gram मिला कितना तुमको मिला कितना मिला वो जो था वो उतना ही मिला आपको कितना 22 gram ही मिला है ना इस तरीके था half mole मिला अदा मिला तो पसंटी जील आपका कितना हो जाएगा 50% हो जाएगा कि अब अगर मैं आपसे पूछू कि कितने मोज केल्सियम कापने डिकंपोज हुआ थो हाँ वन मोल पूरा का पूरा डिकंपोज हुआ था ठीक है 50% इफिसेंसी देखने 22 ग्राम सी यूटू देखने के बाद अगर मैं आपसे यह पूछू यहां पर फिप्टी परसंट लिख देता हूं इस जगे पर ना ऐसे उपर जो लिखा रहता है से करके 50 पर लिखा रहता है इसका मतलब इस रियक्षन का इवल्ड फिप्टी परसंट है अगर मैं कहता हूं कि इस रियक्षन के दौरान 22 ग्राम सी यूटू गैस बना था तो कितना कैल्सियम काविन बचा था कितना कैल्सियम काविन बचा था 0.5 50 ग्राम विद्ध फिप्टी परसंट इल्ड विद्ध फिप्टी परसंट इल्ड अगर आपको अना अगर आपका 50 परसंट इल्ड तो अना मेरे इसाब से तो जीरो बचना चाहिए मेरे इसाब से जीरो बचना चाहिए क्योंकि जब वो उसका वन मौल करेगा ना अगर आप उसका ौन योड करा ओगए तो बहन हाफ से से जो ना हम यस डिकंपो मोज्ड पूरा ही हुआ था यस डिकंपोश तो पूरा ही हुआ था लेकिन हम रिकावर नहीं कर पाए कि रिकवर नहीं कर पाए यह अधक special पूरा ही हुआ था कि यज वह मिला 50 पर्सेंट एक तो पूरा ही वा था ना डिकम्पोस्ट तो था वह पूरा ही हुआ था काबी में कोई समस्या नहीं कोपी में तो जब भी वन मूल कैल्सअम काबनेट डिकम्पोस होगा पापी में तो कॉपी में तो हमेशा 44 ग्राम सी यूट्यू बने two copy से बाहर निकलने लगा ऐसे एना ऐसा नहीं होगा ना यह वहर जाएगा यह नहीं आपको क्या करना दोनों आपको पहले वन वन मोल बना देना है दोनों ही आपको बन बन OSC ये फिप्टी- पसेनल देखा हुआ है तो बाद में zeroि फ् mold पैण फाइब और तो रीएल्टी नशेर था ना फिपर निकामचर सबकों डिक बसंट जाएगा तो अरे थारह और असलने है तो यह जो हैना ऐसा कुछ हम लोग बात करते हैं इसमें। की रहते हैं कि जो परसंटेज यिल्ड आएगा जो परसंटेज यूल आता है वह क्या होता है उपर में हम लोग क्या लिखते हैं। और मैं लों कि नीचे मिदों ट्रॉराइ का लीपटें। कि इन टू हंड़ेट कर देते हैं कि यह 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 मेरे साथ से तो जीरो ग्राम ही बचना चाहिए हैना कुछ लोग इसको रिवर्स केल्कुलेट करते हैं कि पॉइंट फाइब बता देते हैं मतलब बचा रहेते हैं मुझे इसाब से कि तो बहुत पूरा जब बना आउट्पूट का मतलब ही क्या है अब अपने दस कुष्चन अटेंब किये पांच सभी हुए तो इफीजंशी कितनी आई फिप्टी परसंट फिप्टी परसंट इफीजंशी का मतलब थो ही ना कि आपने पांच ही कुष्चन अटेंब किये थे हाँ बिलकुल इसी लिए तो मैं बता रहу और थियोरी में और आपकी सीट में यह कुष्चन है जिसमें उन्होंने बचा रख्गा है है जहां पर उन्होंने बचाया हुआ है उसको बिलकुल इसी लिए मैंने बताया हुआ हो थो पूरा खुरिंट करेंगे तो ही Efficiency निका लेंगे बिल्कुल जाह Бात है आँए तो ही वाली बात है यहाँ पर पूरा खतम होगा तभी हम Efficiency निकालेंगे दो यह होना चाहिए मेरे हिसाब से तो यह होना चाहिए यिल का मतलब ऑज़त तरीके से रहेगा तो इसपझे DK काथ कोई कुश्चिन करते हैं इस पर परसंटेज इल्ड पर एक कुश्चिन कराते हैं आपको करिये इस पर आपको कर आपको क्यूशर, युश्चिन कर दे ऐा डिल्ड, युश्चिन कर द आपको from oxidation of ammonia is given by . . . झाल झाल यह यह औसŃ औसट्वाल्डॉा से ने कि और फस शुर्मुन सैब एके उष्टाओश्ट इस को लखी आपको 50% 60% और 80% question है आपका what volume what volume of ns3 gas at stp required required to produce to produce 1575 ग्राम अच्छा नव त्री करवा आपको हमें क्या चाहिए था हमें चाहिए था हमें चाहिए था कि चलो a mole चाहिए था है तो a mole से a mole ही बनेगा क्योंकि coefficient same है दोनों का ना coefficient same है लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि 50% yield है तो 0.5 mole यहाँ पर multiply कर देना 50% कर देना यह आपका यह कौन से mole है यह आपका actual yield है यह actual mole formed आएंगे वास्त विक्ता में इतने हमोनिया यहाँ आ जाएगी कोई coefficient no का और no2 का same ही है तो mole तो बराबर ही बनेगे 0.5 into a mole जो है ना वो बनना चाहिए था लेकिन क्योंकि यहाँ पर efficiency कितनी है 60% है तो इसको 0.6 से multiply करना पड़ेगा यह आपके actual moles आ जाएंगे अब जब तो यह actual moles आ जाएंगे तो क्या होगा फिर इसको as it is नीचे उतार देना तो छे पंचे तीस आ गया 30 के बाद 0.3 यह आ जाएगा तो यह जो mole multiply होके आएंगे यह 0.3 into a mole आएंगे ठीक है तो 0.3 into a mole आप यहां ले आएएंगे यहां कोफिशन डिफरेंट है एच उन्ती बना रहे के लिए तो यहां पर आएगा 2 by 3 times of 0.3 a mole यह आएगा यह आना चाहिए तुम्हारे हैसाब से लेकिन इसकी efficiency 80% है 80% है तो फिर आपको actually लानी पड़ेगा 0.8 यहां पर multiply करना पड़ेगा यह वाले 3 से यह वाले 3 खताम हो जाएगा तो अपने पास बचेगा 0.1 a तो यह हो जाएगा 0.16 a mole के बराबर ठीक है तो 0.16 जो mole आएगा 0.16 mole का अगर हम देखें हैं तो 0.16 mole हमारे पास आ गए किसके आ गए है 403 के आ गए है ना तो 0.16 mole जो है ना वह 403 के आ गए है और तुम्हारे पास 403 का मास कितना था मॉलिकल मास कितना होता है 63 यह ना उस तरहीं कैसे तो इसको किसके बराबर कर दो 1575 के बराबर कर दो यह ना 1575 के बराबर कर दो इसको डिवाइड कर लो अपने आप ही आ जाएगा समझ में तो 1575 डिवाइड बाई जो आएगा 0.16 इन्टू 63 एक ही वैलू जो निकल के आ रही है 156.25 mole निकल के आ रही है इससे आप क्या करो वो कर लो 156.3 इन्टू 22.4 कर लो ठीक है हाँ यह तो series of reaction जैसा है मनला कई सारे concept लगा दिया series of reaction भी लगवा दिया तो volume at stp क्या होगा volume at stp हो जाएगा 156.25 इन्टू 22.4 लीटर 3501.12 लीटर आ रहा है अप्रॉक्सिमेट जो है न जैसे अगर आप उसको देखोगे नरे नवस्ति का बुक का कुश्चन है न तो उसमें 3500 ही दिया हुए आंसर है न 3500 ही आंसर दिया हुए तो स्रीज आफ रेक्शन का भी कॉंसर्ट सीखा परसंटेज इल्ड का कॉंसर्ट भी सीख लिया अब बताओ कोई प्रॉब्लम में इसमें किसी को कुछ पूछना हो तो बताओ नहीं तो आंगे बढ़ते हैं हो गया है अब कितने एंटीप। स्टीपि में 22.4 लीटर रहता है ना हां 22.4 लीटर ही रखना तो हम तो इंचन मतलो है ना एंटीप्यों स्टीप्यों जो भी है हम लोग 22.4 लीटर लेकर रहते हैं तो यह ठोटेक है थिक ठोड़ी के परसंटेज प्यूर्टी percentage purity तो कैसे करोगे percentage purity में mass divided by ordinary sample का mass into 100 that become the percentage purity ना mass जो होगा वो क्या हो जाएगा mass divided by वो percentage purity हो जाएगी जो भी mass निकालो हो औरिजिनल mass divided by total mass into 100 that become the percentage purity एक है क्या जदा हो जाएगा यशुबरदन क्या कह रहा है अच्य बता और निकालना सबको आता रहा है कि ऑक्सिरेशन नंबर मले क्या कहरे है इस आपनों पहले आचर्नो थिए मोल्स निकाल ले आपड़ि ze वहां से पीछे जाएंगे अगर तो पॉइंट टू से मुल्टिप्लाइब करेंगे ना पॉइंट एट करेंगे लास्ट रियक्शन हो यह यह अगर है तो ट्रेवाइट से डिवाइड होगा फिर मेरे हिसाब से पॉइंट से डिवाइड होगा पॉइंट से डिवाइड होता हो निकलेगा फिर उपवारे से पॉइंट से डिवाइड होने से क्या मिलेगा एक मल्रुको इल्ड डिवाइड करने से तुमने मोस माने है आहां फिर बात है विसिक्लि तुमने क्या किया होगा तुमने एकच्टिकल फिर दिय्ट यहां पहुंचेगा लिए जिल नीची आएगा रमजा तो डिवाइड होएगा ठीक है कॉंसेट्प क्लिए हम ठीक है डॉन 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 ओके तो यह हुग गया ऐसे कर लो तो यह तो complete, तो मैं एक काम करूँ, मैं balancing करा दूँ, बोलो, या कर लोगे, balancing आता है, कोई है, class में इसको balancing ना आता हो, redox reaction का, क्योंकि यह दे रखा है उसमें तो, redox वाला section में balancing वगरा दे रहा है, देखा है न, seat आप लोगोने है, न, ठीक है, तो we'll start with the balancing of redox reaction, next adding करो आप ल तो balancing of redox reaction वो करा लेता है, न, for later, और जिन्होंने coaching नहीं किया है, उनको तो नहीं आता होगा, जिन्होंने किया कर रखा है, उनको आता होगा, कर लेता है एक बार, है न, balancing of redox reaction है, न, तो balancing of redox reaction में क्या रहता है, कि इसमें दो, मतलब हम लोग दो method use करते हैं, there are two methods for balancing, there are, there are two methods for balancing redox reaction, paper तो नहीं देना है, mole concept का, paper दोगे, mole concept का, paper अगर देना हो, तो मैं बेज़ देता हूँ, paper न, देना है, तो मैं आपको एक link बना के भेज़ूँगा, अपना मेरा जो paper मैंने लिया था भी कुछ दिन पहले अपने student का, तो मैं वो कहां भेज़ूँ आप लोगों को मैं भेज़ूँ या तो telegram link पे भेज़ दूँगा और मैं उधर पर भी अपने पास, दोनों पर लोग है, एप पर भी भेज सकता हूँ, जहां पर दोनों पर भेज़ दूँगा, उसका एक link बेज़ूँगा, तो वहां पर आप click करके जो है न, उस पर आप test, जो है न, login करके आप test दे सकते हैं, ठीक है, लाइप करा देता हूँ मैं उसको एप में आपको batch code जो है न, पता होगा न, batch code नहीं पता है क्या, पंकच, आप मेरा mobile lab जोईन कर ले न, chemical, chemistry classes का, और उसमें लिख देना, आप लिख देना क्या आप R04 की student हो मैं आपको जोड़ दूँगा, श्रीस P.I.P workseed folder में ईस्फुडर, और वो मैं ने हटा दिया, P.I.P वाला है न, रेजिनेंस में, रेजिनेंस में आएगा, है न, हां वो तो संडे वाला टैस्त तुमको देना ही है, देना है, न, वो तो देना ही है, जो रेजिनेंस का वो देना ही, देना है, मैंने एक बन के टेस्ट देना चाहते हो एक गंटे का टेस्ट अंदी को प्रैक्टिस करने हो तो आज़ा ना अभी क्लास कम क्यों हो रहे हैं क्लास बढ़ जाएंगे भी आपके चलो आंगे बढ़ते हैं लोग तुम लोग 13 तुम लोग सब आएगा चाहिए एसे कैसे करोगे तुम लोग सब आना चाहिए तो दो तुमको सब आना चाहिए तुम समझ रहो न तुम यह नहीं बोल सकते हैं कि म्योंट बंदूग चलाना आती है में साइल चलाना नहीं आती है तो चलाना आती है और तुम पे तुम पर कुछ भी बसाया जा सकता है तुम्हें ना एक्साम के अंदर युआ दर आद उनला ट्रेंड सोल्जर है ना आपको आपके उपर कोई भी खत्रा आ सकता है कभी भी आप भी बोल नहीं सकते हैं कि यह नहीं हो सकता वो नहीं हो सकता So there are two methods of balancing One is the iron-lektron method Iron-lektron method And the other is second is the oxidation number method क्योंकि आपको यह कहीं लिखना नहीं है प्रिजेंट नहीं करना है तो इसलिए मतलब बहुत सारे स्टुएंट जब सीख जाते हैं तो इन में से कोई भी method यूज नहीं करते हैं उनको जो मन करता है बैलेंस कर ले जाते हैं लेकिन पिर भी पढ़ा रहे हैं तो एक बार तो आपको बताएंगे आपको किसी ने बैलेंसी फैक्टर से बताया हो वही method होता है और एक होता है आयन लेक्टरॉन method में हम लोग बात करते हैं आयन लेक्टरॉन method में क्या करते हैं दो medium लिए जाते हैं एक होता है acidic medium और एक होता है basic medium यह तो medium mentioned होता है यह आपको predict करना होता है predict कैसे करोगा जैसे NH लिखा हुआ है OHN लिखा हुआ है तो वहाँ से basic का feel आ जाता है कोई basic oxide वगएर जैसे NA2O, MGO वगएरा तो basic oxide होगा उससे feel आ जाता है acidic medium की feel यहाँ पे OHN बगएरा दिखाई देते हैं basic medium में NH बगएर दिखाई देगा ठेके ना कोई basic oxide दिखाई देगा NA2O बगएरा या NA2CO3 बगएरा इस तरीके से कुछ दिखेगा तो basic का कुछ feel आता है acidic medium में H plus iron दिखाई देते हैं कोई ना कोई medium देने वाला जैसे H2SO4 दिखाई देगा या कोई acidic oxide बगएरा CO2 बगएरा दिखाई देगा SO2 बगएरा दिखाई देगा SO3 बगएरा दिखाई देगा तो इस तरीके से आपको feel आता है कि है medium acidic होगा acidic medium में जब balancing होती है तो H plus iron और H plus iron and H2O दो चीजों का use करके balancing की जाती है H plus iron और H2O दो चीजों को use करते हैं और यहां पे balancing में और यहां पे OH iron और H2O का use करते हैं balancing में तो balancing के जो steps हैं उनको आप कैसे follow करोगे उनको हम लोग बात करते हैं जैसे आपको किसी ने question दिया क्या आपको एक reaction balance करनी है FeSO4 plus Km4 plus H2SO4 giving you Fe2SO4 whole thrice MnSO4 यह 2SO4 plus H2O ऐसे दिया जाता है आपको यह मानलो आपको balance करना है इसको balance करना है तो सबसे पहला काम क्या करोगे step first में क्या होगा step first step first में आपको सभी element का oxidation number लिखना होता है write oxidation number of each element present in the reaction तो यह आपका step one होता है write oxidation number of each element present in the reaction reaction में present सभी element का आपको oxidation number लिखना होगा तो यह लिखना आपको आना चाहिए देख लो आप लोग लिख पाते हो कर नहीं लिख पाते हो है देख लो आप एक मिनट में आपको time दे सकता हूँ आप लो लिख लो एक मिनट का time है आपके पास तो मैं देख लेता हो कि आप लिख पाऊगा या नहीं लिख पाऊगा है वैसे आप मैं लिख देता हूँ जाओ तो आप मैं से देख लो यहां पर F2 प्लस आएगा यहां पर प्लस 6 आएगा यहां पर प्लस 6 आएगा यहां प्लस 2 आएगा इस तरीके सा आप औक सीशन नमबर लिख लेना है ना जब आप औक सीशन नमबर लिख लेना तो उसके बाद आपको क्या करना है step second पर जाना है step second यह कहता है step second यह कहता है कि eliminate those species you know eliminate those species which are not showing change in oxidation number by this you can get reaction in ionic form eliminate those species which are not showing change in oxidation number you know by this you can get reaction in ionic form ionic form में आपको reaction मिल जाएगा उन सब को हटा दो जो oxidation number में change so नहीं कर रहे है तो पूरी reaction में जो sulphate high नहीं है जैसा यहां पड़ा हुआ है वैसे यहां पड़ा हुआ है वैसे यहां पड़ा हुआ है वैसे यहां पड़ा हुआ है sulphate and हटा दो potassium में कोई change नहीं है potassium हटा दो H2SO4 cable medium दे रहा है कोई मतलब नहीं हटा दो पानी बाद में अपने आप आजाएगा इसको भी हटा दो है ना तो cable जो बचेगा वो क्या बचेगा वो बचेगा cable यहाँ पे reactant में बचेगा Fe2 plus और बचेगा MnO4 minus 1 कुछ लोग O atom हटाने की भी बात करते है O atom नहीं हटाना चाहिए O atom containing species है तो O atom maintain रखना हटाओगे तो बाद में लगाना पड़ेगा तो कुछ लोग क्या कहता है O atom पूरे reaction में O atom का भी तो minus 2 दिख रहा है मुझे तो sometime student says की sir इसको भी हटा दो और यहाँ पे plus 7 कर दो यह उतना अच्छा practice नहीं माना जाता है उतना अच्छी बात नहीं है क्योंकि Mn plus 7 जैसा कोई radical है भी नहीं पानी में पानी में तो reality यह है कि MnO4 minus 1 है ions के form में तो अपने वो लिखेंगो ज़्यादा better होगा MnO4 minus 1 है नहीं लिखेंगे product में cable F3 plus ही बचेगा और Mn2 plus बचेगा बाकिस सब हट जाएगा इतनी बड़ी reaction थी जो कि molecule form में दी गई थी वो आपकी ionic form में convert हो जाती है कैसे कि सभी का आप oxidation number लिखे और उसके बाद आप क्या करिए उन सबको आपको क्या करो उनको सबको हटा दो जिनके oxygen number में कोई change नहीं आ रहा था अब इसमें ये देखो कि यहाँ पर oxidation reduction कहा हो रहा है तो यहाँ पर यह oxidation हो रहा है इस ionic form की reaction में यहाँ पर oxidation हो रहा है और यह प्लस 7 से प्लस 2 में जा रहा है तो यहां पे reduction हो रहा है नो उसके बाद क्या करना है जो आपका split जो होगा step 3 जो होगा उसमें आप क्या करने वाले हो step 3 में step 3 में आपको क्या करना है split करना है split the ionic form reaction in two equal half no in two halves equal तो क्या बोले है equal तो नहीं बोलना चाहिए two half लिख दो है in two half reactions two half reactions में आप इसे break कर सकते हो one for oxidation one for oxidation and other for reduction and other for reduction so one for oxidation में basically oxidation में क्या दिख रहा है आपको Fe2 plus is going to be oxidized to Fe3 plus this is the oxidation process and the reduction process is MnO4 minus sign is going to be converted to Mn2 plus this is the reduction process so हमने इसको split कर लिया अब split करने के बाद आपको reaction अलग-अलग balance करनी होती है तो balance करने के लिए हमें क्या करना होगा balance करने के लिए नेक्स स्टेप आपका जो होगा वो स्टेप कहता है जब आप split कर लोगे तो वो कहता है कि balance the atoms other than oxygen and hydrogen hydrogen first या first balance first को आप पहले भी लेख सकते हो first balance the atom या इसको first काफी last में आगिया लेकिन आप जाओ तो पहले भी लेख नोट कर सकते हो first balance the atoms of atoms other than hydrogen oxygen hydrogen hydrogen oxygen को छोड़कर जो दूसे atom से पहले आप उन्हें balance करो पहले आप atom balance करो यां तो समस्या है नहीं यहार F.E.E. है F.E.E. K.E.ward, Q.E.E. कोई समस्या नहीं है यहाँ M.N. है कोई समस्या नहीं है अब जब यह आप other than इनको balance कर लो उसके बाद next step में क्या गरोगे next step आप का जो है उस next step में आप क्या गरोगे अब को balance करना है balance oxygen atom by using H2O and then H atom by using H plus ion in acidic medium O-H in basic medium O-H in basic medium O atom to balance O atom to balance O atom to balance करने के लिए आपको water particle जोड़ने पढ़ेंगे कहा जोडने पढ़ेंगे जहां कम है demand के साइड में कम थे तभफ ने चार एच डू जोड़ दिए меч सा करने पर आप हैट तरो करने पर यहां पर art replacing जादा हूए यह आठ एच है के आठंट को बैलनस करने कि अब इस side में क्या लगा दिया 8% लगा दिया इस तरीके से क्या हो गया item balance हो गया और अगर basic medium होता तो है channel लगाते हैं जब इतना कर लेना तो उसके बाद क्या होगा उसके बाद होगा charge balancing next step में क्या होगा next step में होगा charge now balance the charge by using electron now balance the charge by using electrons now take charge on one electron equal to minus one unit the electron पे charge होगा वो कितना लेना है आपको वो minus one unit के बराबर आपको लेना है ठीक है और electron कहां पे add करना है जहां पे charge जादा है add the electron in that side in which you have more charge जहां पे charge जादा है कैसे अगर आप इस reaction को देखो यह पहरी reaction है वालो तो यहां पे कितना charge है बोलो two plus यहां पे charge कितना है बोलो three plus तो जादा कहां पर है जादा जादा चार्ज जो है न वो है एफ़ी three plus के पास है न जादा चार्ज जो है न वो क्या है वो है एफ़ी किसको रियक्षन देखनी है रियक्षन देख लो है एच प्लस और है टो वाला पार्ट लास्ट में भी तो कर सकते हैं नहीं लास्ट में नहीं कर सकते हैं आपको पहले करना पड़ेगा उस charge balancing से पहले करना पड़ेगा चार्ज बैलंसिंग तब ही आएगी जब आप item balance कर लोगे ठीक है अब यह guarantee हो गई है कि अपने को electron कहा जोड़ना चाहिए प्लस टू की side या प्लस टू की side बोलो प्लस टू की side या प्लस ट्री की side प्लस ट्री की side जोड़ना चाहिए कितने जोड़ने चाहिए कितने जोडने चाहिए सिवा नहीं कितने वन जोडने चाहिए ना तो वन जोड दो आप बस वन लक्टॉन जोड दो गया तो यह माइनस वन आ जाएगा इस इलक्टॉन की वज़े से तो प्लस टू हो जाएगा ठीक है एक तो यह तरीका है अगर किसी वो कन्फूजन होता है बहुत बड़ा कन्फूजन होता है बारबार वो कन्फूज होता है बारबार इलक्टॉन बैलंसिंग में गलती करता है तो उसके लिए क्या चाहता हो नहीं है कि भाई प्लस टू यहाँ है प्लस ट्री यहाँ है ज़्यादा कहां पर है तो ज़्यादा आपको बोलोगे प्लस त्री ज़्यादा है तो जहां ज़्यादा हो वहां चार्ज भेज दिया करो इसको ट्रांसफर कर दो इस तरफ तो यहां बचा जीरो क्योंकि उधर चला गया उधर जाके ये क्या करेगा माइनस का हो जाएगा तो बचा प्लस का वन अब इस प्लस वन को भी जीरो करना है क्योंकि यहां तो जीरो है इस प्लस वन को जीरो करने तरीका है माइनस वन करो तभी जीरो होगा माइनस वन लाने का तरीका यहाँ पर एक एलक्टॉन होना चाहिए यही एलक्टॉन क्या देगा माइनस वन देगा इस तरीके से भी कर सकते हो और किसी को लगता है डाउट होता है बारबार परिसान होता है तो ऐसे कर लेना यह तरीका होता है ठीक है, यहाँ आजाओ, यहाँ पर कितना charge है reactant side में, reactant side में कितना charge है? 7 charge है, और product side में? प्लस 2 है, जादा कहाँ पर है? było reactant side में, तो यह अधर भेज़ दो, तो क्या हो जाएगा प्लस सेवन में से माइनस टू जाएगा प्लस का पांच बचेगा यहां यहां प्लस का पांच बचेगा लेकर यहां जीरो हो जाएगा अब प्लस के पांच को जीरो करना है क्या करें प्लस के पांच को जिरो करना तो मानस का पांच करना पड़ेगा तब ही जिरो आएगा तो उसके लिए आपको यहां पांच लक्टॉन जोडने पड़ेंगे यह वाले पांच लक्टॉन ही क्या करेंगे यह मानस पांच देंगे चार्ज बैलेंसिंग का फील आ गया चार्ज बैलेंसिंग का वील आ गया चार्ज बैलेंसिंग कोई समस्था नहीं है किसी को कर लोगे वाला काम कर लोगे ठीक है अब उसके बाद किया करना आखरी स्टेप आता है ठीक है ऑक्सिडेशन में आप सभी लोग जानते हो कί ठीक है न oxidation में जो होगा electron release होते है ना तो now cancelled now cancelled the charge of both the reaction तो basically अब दोनों का charge cancel करना है तो get net balance reaction है ना to get net balance redox reaction तो net balance ऐसा क्यों कर रहे हैं इस दोले कर रहे हैं कि अगर मैं आप से पूछोँ कि अगर आपको redox reaction को stop करना है तो उसे क्या करना चाहिए है उसका oxidation बंद करना चाहिए reduction बंद करना चाहिए क्या बंद कर देना चाहिए ओक्सिडेशन कहां पर होता है सेल के एनोड पर होता है रडेक्शन कहां होता है सेल के कैथोड पर होता है तो किसका प्रोसेस बंद कर देना चाहिए ओक्सिडेशन का बंद कर देना चाहिए ये जो एलक्टोन बनते हैं न ऑक्सिशन प्रॉसेस में, वही एलक्टोन जो हैं रडक्शन को मिलते हैं, न कम न ज़्यादा, ठीक है, तो अगर आप ऑक्सिडेशन में लक्टोन बनाना ही खतम कर दोगे, रडक्शन अपने आप बंद हो जाएगा, इसलिए आपको ऑक्सिडेशन रडक्शन प्रॉसेस में नेट लक्टोन बराबर करने पड़ते हैं, तो रडक्शन प्रॉसेस क्या कह रहा है कि पांच लक्टोन आने चाहिए, मिलने चाहिए मुझे, लेकिन oxygen कहा रहा है कि मैं तो आपको एक ही दे पाऊंगा तो फिर ठीक है आपको क्या करना पड़ेगा 5 से multiply करो मतलब 5 mol आप Fe2 प्लस आइन को क्या करो rate करो per second ठीक है तो 5 mol Fe2 प्लस आइन 5 mol Fe3 प्लस आइन बना देगा 5 mol electron बना देगा और second को 1 से multiply करता है ठीक है तो जब आप ऐसा करोगे तो what you get you will get 5 Fe2 प्लस that will giving you 5 Fe3 प्लस प्लस 5 electron ये मिल जाएगा और जो दूसा reaction था जिसको आपने 1 से multiply किया था उसमें 5 electron प्लस 8 H प्लस आइन प्लस MnO4 माइन आइन that will giving you Mn2 2 प्लस 4 H2O so this is the reaction actually ये लिखी होगी है यहाँ पर ये मिल जाएगी ठीक है ऐसे now we can cancel the electron जब आप इन दोनों को add करेंगे ये एक तरह से देखा जाए अगर कोई मुझसे कहता है practically मैं देखना चाहता हूँ तो कहा हो रही होगी तो ये आपके cell के cathode पर हो रही होगी और ये आपके cell के cathode पर हो रही होगी इन दोनों को cancel कर लेना तो ये विल गेट 5 Fe 2 प्लस MnO4 माइनस प्लस 8 H प्लस Mn2 प्लस प्लस 5 Fe 3 प्लस प्लस 4 H2O So this is your answer ये सारे steps हैं आपको ऐसे balance करना होता है ठीक है अगर अगर आप कोई subjective question solve कर रहे हो और आप question को यहाँ छोड़ देते हो तो examiner आपका एक number काट लेगा कम से कम one marks तो काट लेगा पांच number का paper चार देगा चार का तो तीन देगा अगर आप प्रजेंट कर रहे हो बार ही है प्रजेंट करने की तो एक number कटेंगे आपके उसका क्या reason है यहाँ क्यों कटेंगा जबकि reaction balance हो चुकी है तब भी कटेंगे उसका reason है कि reaction जो दी गई थी वो आपको molecule form में दी गई थी FE 2 प्लस है नहीं दिया गया था आपको FE SO 4 दिया गया था देखो ध्यान से के उन्हों 4 दिया गया था H2O 4 दिया गया था तो आपको क्या करना है molecule form में ही finally देना है इसको है ना यह जो reaction आपको दिख रहे है यह समें balance यह ionic form में दिख रहे है इसको molecule form में convert करना पड़ेगा तो अब आप लिखेंगे now convert this reaction now convert this reaction in molecular form इसको आप molecular form में convert करो molecular form में convert करने का तरीका यह है कि जो आपने हटाया था उसको बापेस जोड़ दो क्या हटाया था देखो F2 plus IIN से F2 plus IIN से आपने क्या हटाया था F2 plus IIN से आपने हटाया था sulfate IIN तो आप दोबार लगा दीजिए MNO4 माई साइन से क्या लगाया था क्या हटाया था एक में रुकना मैं एक काम करता हूँ रेड मार्क कर देता हूँ जिनको या अखरी में कर दोबार रेड मार्क FE SO4 इस से अपने potatium हटाया था तो उसको बापेस लगा दीजिए 8H प्रस आयन जो है न वो किस से आ जाएंगे वो 4H2 SO4 से आ जाएंगे MN की जगे पे SO4 लगा दो ये 5 FE 3 प्लस है तो और आपको FE 2 SO4 होल त्राइस चाहिए तो 5 बाई 2 कर दीजिएगा ये सब settlement करना आने चाहिए आपको फटा फट हो जाएगा प्रैक्टिस से आ जाता है 5 बाई 2 करने बाई 2 से FE 2 का 2 करने चैंसल होके 5 FE आएगा K2 SO4 पिक्चर में नहीं है लेकिन आपको लाना पड़ेगा और वो हाफ की 2 SO4 लाना पड़ेगा क्योंकि K1 4 में एक ही पोटेशियम है इसलिए हाफ की और यह 4H2 हो जाएगा अब चाहें तो 2 से मल्टिप्लाई भी कर सकते हैं तो यह विल गट 10 FE SO4 प्लस 2 K1 4 प्लस 8 H2 SO4 गिविंग यू 2 MN SO4 5 FE 2 SO4 whole thrice और प्लस K2 SO4 प्लस 4H2 यहां तक अगर लेके गए तो पूरे marks में लेंगे यहां तक लेके गए तो K2 SO4 लाना पड़ेगा ना पहले था आटाया था ना पहले यहां पर था ना अक्षत K2 SO4 पहल लाए है ना तरीके से यहां पर अच्छा, यहां पर कुछ गरवड किया क्या, हाँ, यहां पर कुछ गरवड हुआ यहां पर 812 हो आएगा, दो से multiplied हो है ना, 812, बिल्कुल 64 होही आएगा, यहां तक आकर आको पूरे marks मिलेंगे, लेकिन ज्यादा का बिल्कुल सही है ज्यादा का अपने लिए आइनिक फॉर्म वाला है यही काम का होता है इलेक्टो केमेस्ट्री से लेके रडॉक्स तक यह सब कुछ जो है इसी से बन जाता है तो मॉस्ली रियक्षिन आपको मॉल्लीक्लर फॉर्म में दी ही नहीं जाती है यह इस फॉर्म में नहीं दी जाती है इस फॉर्म में आपको दी ती इस फॉर्म में नहीं दी जाती है इस तरीके से बताएंगे है ठीक है तो जातर जो है आइनिक फॉर्म में ही दी जाती है इसी फॉर्म में दी जाते हैं, इसी फॉर्म में आपको ब्रेक करके काम करना होगा, ठीक है, तो ये कम्प्लीट हो गया आपको, इस तरही कैसे, रिलॉक्स भी बता दिया आपको, कल की क्लास में अपन बेसिक मगरावाला भी करवा देंगा आपको, आपको, चालो, टाइम भी हो गया, नोट्स भेजदो, अभी भेज देता हूं, नोट्स कहां तक के भेजदो नोट्स, कहां से भेजदो नोट्स, कहां से चाहिए आपको, आज की कलास का चाहिए न, हाँ वीडियो भी डल जाएगा